Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, जैसे कि हमारे देश के अंदर पार्लियामेंट है जिसमें आपको दो हाउस देखने को मिलते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, वैसे ही अमेरिका के अंदर उसको कांग्रेस कहा जाता है, जिसके अंदर भी दो हाउस हैं। अपर हाउस को कहा जाता है सेनेट और जो लोअर हाउस को है उसको कहा जाता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में एक लॉ मेकर हैं जिन्होंने US congress के अंदर, मतलब कि हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के अंदर एक रेजोल्यूशन लाया है जो कि भारत के खिलाफ है। ये आप देख सकते हो, US Congress women introduces anti India resolution in house. तो ये है क्या पूरा मामला, कौन लॉ मेकर है जिन्होंने ऐसा किया है, क्यों किया है, ये सब कुछ हम देखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर, कल 25 जून को जो पहला बैच है LIVE Foundation Batch UPSC का, वो बंद होने जा रहा है। आपके पास अच्छा मौका है क्योंकि अगला जो UPSC Prelims का exam है वो है ट्वेंटी एट्थ ऑफ मई 2023। एक साल से भी कम आपके पास मौका बचा है। आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं ताकि आपकी जो पूरी तैयारी है साल भर के अंदर अच्छे से हो सके। और इसके अंदर यहाँ पर आपको जो पूरा स्केड्यूल है सब्जेक्ट वाइज वो सब कुछ दिया हुआ है। इसके अलावा सारी क्लासेस लाइव पढ़ाई जाएंगी, आप डाउट्स पूछ सकते हैं, वन टू वन मेंटरशिप ले सकते हैं, MCQ based learning, limited seats ही हैं और यहाँ पर इनॉग्रल ऑफर के तौर पर 18,500 में मिल रहा है। अगर आप कोड इस्तेमाल करते हैं अंकित लाइव हमारे ऐप और वेबसाइट पर तो लोएस्ट प्राइस पर आपको ये पूरा ऑफर मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली अभी हो क्या रहा है। जैसा मैंने बताया, US congress के अंदर जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनके जो एक लॉ मेकर हैं, और लॉ मेकर मैं बता दूं कि वो डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करती हैं। अब आपको पता होगा दो मेन पार्टी हैं यूएस के अंदर, एक है रिपब्लिकन पार्टी जो कि डोनाल्ड ट्रंप की पार्टी थी और दूसरा है जो डेमोक्रेटिक पार्टी है जो कि जो बाइडन की पार्टी है। तो डेमोक्रेटिक पार्टी की ही लॉ मेकर हैं Ilhan Omar. उन्होंने ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जून को यहां पर एक रेजोल्यूशन लाया हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के अंदर और उसके अंदर यह कहा कि भारत के अंदर जिस प्रकार से ह्यूमन राइट्स का वायलेशन हो रहा है, specifically towards Muslims, Christians, Sikh, Dalit, आदिवासी और इसके अलावा और भी कई सारे रिलीजियस ग्रुप्स के खिलाफ जो वायलेशन हो रहा है, कल्चरल माइनॉरिटीज के खिलाफ जो वायलेशन हो रहा है, उसको कंडेम करना चाहिए। इसी को लेकर एक रेजोल्यूशन लाया गया। जहां तक ये रेजोल्यूशन है उनकी तरफ से यहां पर जो ऑफिस है उनके द्वारा बोला गया कि इस रेजोल्यूशन के तहत जो है यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, अब यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट क्या है, जैसे हमारे यहां पर एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री होती है वैसे ही वहां पर यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट मतलब कि फॉरेन मिनिस्टर उनके, तो उनको यहां पर भारत को कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न के अंदर डाल देना चाहिए। अब यूएस के अंदर एक एक्ट है जिसको कहा जाता है इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम एक्ट। तो इसी के तहत यहां पर उनके द्वारा बोला गया कि क्योंकि भारत के अंदर इतना ज्यादा वॉयलेशन हो रहा है राइट्स का, इसकी वजह से भारत को कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में डाल देना चाहिए। अब इससे होगा क्या कि भारत के ऊपर कई सारे इकोनॉमिक सैंक्शंस लग जाएंगे अगर यहां पर उनको, मतलब कि भारत को इस पर्टिकुलर कैटेगरी में डाल दिया जाता है। और इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो जो USCIRF है, that is US commission on international religious freedom, एक बॉडी है यूएस के अंदर, उन्होंने भी पिछले तीन साल से कहा है कि भारत को इस कैटेगरी में डाल देना चाहिए, ऐसा उन्होंने अपने रेजोल्यूशन के थ्रू कहा। तो I hope कि आप समझ पा रहे होंगे कि उनका रेजोल्यूशन एग्जैक्टली चाहता क्या है। तो क्वेश्चन यहां पर सबसे पहले आपके मन में आएगा कि यूएस तो एक हमारे साथ फ्रेंडली देश होता जा रहा है, काफी ज्यादा करीब होता जा रहा है, तो वहां पर कौन सी ऐसी लॉ मेकर हैं जिन्होंने इस रेजोल्यूशन का लाया है? जैसा मैंने बताया Ilhan Omar, और ये डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करती हैं, जो बाइडन की पार्टी से ही बिलोंग करती हैं। आ, उनका जो जन्म है वो सोमालिया में हुआ था। अगेन यहाँ पर आप देख सकते हो उनकी पिक्चर जो है, और काफ़ी ज़्यादा चल रहा था, पहले भी ये काफ़ी न्यूज़ में रही थी, और सोमालिया में जन्म हुआ था। और क्योंकि सोमालिया में सिविल वॉर देखने को मिला तो तेरह साल की उम्र में वो उसको छोड़कर एज अ रेफ्यूजी यूएस के अंदर आ गई। दो हज़ार सोलह में फाइनली यहां पर देख सकते हो आप कि उनके द्वारा इलेक्शंस लड़ा गया और फाइनली जो है पहली सोमालिया अमेरिकन लेजिस्लेटर बन गई वो यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर, और इनफैक्ट वो पहली हिजाब वेयरिंग वुमेन बन गई जो कि US congress का पार्ट थी। इसके अलावा यहां पर बताया जाता है कि वो एक ग्रुप का पार्ट है जिसको कहा जाता है द स्क्वाड। द स्क्वाड के अंदर क्या है कि US congress के अंदर करीब छह ऐसे लॉ मेकर्स हैं जिन्होंने मिलकर ये स्क्वाड बनाया, एक, एक प्रकार का इनफॉर्मल ग्रुपिंग है, और ये बेसिकली अपना जो आइडियोलॉजी है वो पार्टी के काफी लेफ्ट रखते हैं, मतलब बहुत ज्यादा सोशलिस्ट जो विचारधारा है वो रखते हैं। इस छह के छह मेंबर्स अगर आप देखोगे तो रेशियल माइनॉरिटीज से आते हैं, और यहाँ पर पांच मेंबर्स तो डायरेक्टली वुमेन हैं और एक ही मेंबर है जो कि मैन है। इसके अलावा तीन मेंबर्स इसके अंदर मुस्लिम हैं। तो कहने का मतलब यह है कि ये जो द स्क्वाड बनाया गया है उनके द्वारा, मतलब एक प्रकार का इनफॉर्मल ग्रुपिंग बनाया गया है जिसमें Ilhan Omar भी शामिल हैं, तो उनके द्वारा, उन लोगों के द्वारा यही कोशिश होती है कि जो भी माइनॉरिटी से रिलेटेड, जो भी कल्चरल या फिर रिलीजियस माइनॉरिटी से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है उसको लेकर वॉइस उठाई जाए। इनफैक्ट जो डोनाल्ड ट्रंप थे वो बिल्कुल भी पसंद नहीं करते थे इनको। दो हज़ार उन्नीस में यहाँ पर उन्होंने क्रिटिसाइज किया और डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहा था कि why don't they go back, मतलब कि जिस वो जगह से आए हैं, जैसे कि Ilhan Omar सोमालिया से आई हैं, तो सोमालिया में अपने आप में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम चल रही है, तो क्यों नहीं वो वापस अपने देश चले जाते हैं और वहां पर जाकर उसको सही करने की कोशिश करते हैं। तो डायरेक्टली यहां पर उमर को जो है अटैक किया गया था, और उमर ने यहां पर एक स्टेटमेंट भी दिया था इसराइल के रोल को लेकर। पैलेस्टीन वाला जो पूरा वॉर चला था तो इसराइल का क्या रोल था पैलेस्टीन में, उसको लेकर भी यहाँ पर जो है उमार ने कमेंट किया था, तो डोनाल्ड ट्रंप ने डायरेक्टली अटैक किया था कि इस तरह के जो बयान है वो सही नहीं है। लेकिन यहाँ पर अगर हम देखें तो भारत के खिलाफ उनका बेसिकली क्या कहना है, तो जैसा मैंने बताया कि यहाँ पर उन्होंने डायरेक्टली ब्लेम किया है इंडियन गवर्नमेंट को अपने रेजोल्यूशन के अंदर, और ये कहा है कि जिस प्रकार से ह्यूमन राइट वॉलेशंस हो रहा है रिलीजियस और कल्चरल माइनॉरिटीज के खिलाफ, वो सही नहीं है। और रिसेंट ईयर्स में यहाँ पर इंडियन गवर्नमेंट ने जो रिग्रेसिव पॉलिसीज हैं मुस्लिम्स के खिलाफ, क्रिश्चियन, सिख, दलित के खिलाफ, वो यहाँ पर अपनाया है। और इसी की वजह से यूनाइटेड स्टेट्स को एक कदम लेना चाहिए, स्टैंड लेना चाहिए, ताकि भारत में रिलीजियस फ्रीडम जो है वो आ सके। और इनफैक्ट उन्होंने अपने कमेंट के अंदर एंटनी ब्लिंकन का भी कमेंट, अपना जो रेजोल्यूशन लाया है उन्होंने उन्होंने एंटनी ब्लिंकन का भी हवाला दिया, क्योंकि यूएस सेक्रेटरी ऑफ जो स्टेट है एंटनी ब्लिंकन, उन्होंने 2021 में कहा था कि भारत जो कि वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, वहां पर रिसेंट टाइम्स में हमने काफ़ी सारे अटैक्स देखने को मिले हैं, पीपल ऑफ वर्शिप के ऊपर और लोगों के खिलाफ जो है काफ़ी सारे अटैक हुए हैं। तो ये स्टेटमेंट भी उन्होंने अपने रेजोल्यूशन में डाल दिया ताकि उनके रेजोल्यूशन को सपोर्ट मिल सके। जाहिर सी बात है वो आपका सफल नहीं हो पाया, लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि Ilhan Omar के द्वारा और भी कई मुद्दों पर बोला गया, जैसे कि चाइना के अंदर अगर आप देखोगे तो वीगुर मुस्लिम्स हो गए, उनके ट्रीटमेंट जिस प्रकार से चाइना ट्रीट करता है उनके खिलाफ भी उन्होंने बोला है। 2019 में श्रीलंका के अंदर जो ईस्टर्न बॉम्बिंग्स हुई थी और फिर कई सारे इंटरनेशनल इश्यूज के खिलाफ उनके द्वारा बोला गया है। सिर्फ यही नहीं, यहाँ पर वो कॉन्ट्रोवर्सी में तब आ गई बहुत ज़्यादा जब वो चार दिन के विजिट पर गई थी पाकिस्तान में, और पाकिस्तान में एक्चुअली अप्रैल का ही बात है, अप्रैल महीने की बात है, और वो वहाँ के पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से उन्होंने मुलाकात की और जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान उनसे मुलाकात की, और पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर भी वो चली गई। और तब यहाँ पर भारत ने काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसाइज भी किया था उनको, क्योंकि यहाँ पर अप्रैल में वो डायरेक्टली पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर चली गई। जो हमारे ऑफिशियल स्पोक्स पर्सन है अरिंदम बागची, उन्होंने ये कहा कि अगर ऐसी पॉलिटिशियन का नैरो माइंडेड पॉलिटिक्स है तो वो उनका बिजनेस है, वो कर सकती हैं, लेकिन ये हमारे टेरिटरी में आना, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड टेरिटरी में आना और हमारे सॉवरेनिटी इंटीग्रिटी का उल्लंघन करना, ये इसके खिलाफ है, उनको इसके बारे में सोचना चाहिए और इस चीज़ को हम पूरी तरह से कंडेम करते हैं। तो भारत ने उनके खिलाफ डायरेक्टली एक बार कंडेम किया हुआ है, ऑल्दो अभी ये जो रेजोल्यूशन आया है इसको लेकर भारत ने अभी तक तो कुछ नहीं बोला, लेकिन ये अभी पर्टिकुलर सिनेरियो है। लेकिन यहाँ पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि अभी मैंने आपको बोला था United States Commission on International Religious Freedom, ये जो पर्टिकुलर बॉडी है जिनके द्वारा भी यहाँ पर बोला गया है कि भारत में काफ़ी सारे वॉलेशंस हो रहे हैं, तो ये एग्जैक्टली क्या है? देखो, ये एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जो कि अमेरिकन गवर्नमेंट के द्वारा ही बनाया गया था ताकि विश्व भर के अंदर, ध्यान रखिएगा विश्व भर के अंदर, अमेरिका के अंदर नहीं, विश्व भर के अंदर अगर किसी प्रकार का राइट टू फ्रीडम का उल्लंघन हो रहा है, रिलीजियस राइट का उल्लंघन हो रहा है, तो उसके खिलाफ यहां पर वो लोग कदम लें। और इसी की वजह से उनके पास पावर है कि वो पॉलिसी रिकमेंडेशन कर सकते हैं प्रेसिडेंट को, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट को और कांग्रेस को भी। लेकिन ध्यान रखना है, वो जो भी यहाँ पर कहेंगे, जो भी रिकमेंडेशन देंगे, अगर वो यूएससीआईआरएफ कहता है कि भारत को कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न में डाल देना चाहिए, तो ये रिकमेंडेशन बाइंडिंग नहीं है, इट इज़ नॉन बाइंडिंग। अगर यूएस सरकार चाहे तो डाल सकती है, नहीं चाहे तो नहीं डाल सकती। जाहिर सी बात है यूएस सरकार ऐसा नहीं कर सकती क्योंकि काफ़ी सारे जियो पॉलिटिक्स में आपको पता ही है डायनामिक्स में देखने को मिलेगा। लेकिन लास्ट फ्यू ईयर्स में आप देख सकते हो यहाँ पर ये जो बॉडी है उन्होंने भारत सरकार के खिलाफ कई मुद्दों पर बोला है, जैसे कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट आया था, या फिर 2019 में जो लिंचिंग का मामला हुआ था तबरेज अंसारी का, तो उस समय भी यहाँ पर उन्होंने बोला था। और इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने क्लियरली कहा है कि भारत सरकार को कंक्रीट एक्शन लेना चाहिए ताकि इस तरह के वॉयलेशंस ना हो सके। तो ये जब पूरा मामला हुआ अभी दो दिन पहले, उसके बाद कल मैं देख रहा था एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था यूएस के अंदर व्हाइट हाउस में, और यहाँ पर व्हाइट हाउस जो प्रेस सेक्रेटरी हैं उनसे पूछा गया कि आखिरकार जो बाइडन क्या प्राइम मिनिस्टर मोदी से जब मुलाकात करेंगे, और स्पेशली मुलाकात कब होगा, आई टू यू टू, ये जो ग्रुप बनाया गया है, मैंने इसके ऊपर वीडियो भी बनाया था, जिसमें इंडिया, इसराइल और यूएई साथ में यूएस, ये चार देश शामिल हैं, एक प्रकार का वेस्ट क्वाड इसको बोला जा रहा था। तो क्या उसके अंदर, क्योंकि जुलाई में इसकी मीटिंग होनी है, तो क्या यहाँ पर बाइडन जो है मोदी से इसके बारे में बोलेंगे? तो प्रेस सेक्रेटरी ने, व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी ने कहा कि अभी हम इसको कंफर्म नहीं कर सकते कि ये जो राइट्स ऑफ मुस्लिम्स हैं उसको लेकर क्या बताया जाएगा कि नहीं बताया जाएगा। देखते हैं आगे क्या होता है, बट आई होप कि ये जो पूरा मामला आया है सामने आपको इसके बारे में पता चल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम इंटरनेशनल कुछ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करें, अक्सर आप सुनते होंगे एमनेस्टी इंटरनेशनल, क्या आप बता सकते हो एमनेस्टी इंटरनेशनल कौन से फील्ड से रिलेटेड है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं, use this code Ankit live हमारे ऐप और वेबसाइट पर, क्योंकि इससे आपको डायरेक्टली जो पूरा ऑफर है वो मिल जाएगा 18,500 में, बहुत ही अफोर्डेबल है और ये प्रिपरेशन आपका कंप्लीट करा देगा एक्चुअली। तो you just go and buy that by twenty fifth of June, क्योंकि ये एडमिशन जो है वो क्लोज होने वाला है। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Study I Q I A S, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।